नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Umesh Sharma Academy के ऊपर। मेरे प्यारे दोस्तों, Rajasthan Current Affairs जो कि अपकमिंग जितनी भी एग्जाम्स या फिर मैं यूँ कहूँ कि राजस्थान की जितनी भी एग्जाम्स होती है उनके लिए एक आत्मा का रूप ले चुका है ये Rajasthan Current Affairs. तो आने वाली एग्जाम स्पेशली अगर मैं बात करूँ कि आर एस सी टी पशु परिचर, इसी के साथ में बैंकिंग की, जिसके लिए करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बैंकिंग की कौन सी कोऑपरेटिव बैंक की जो एग्जाम आने वाली, ठीक है, उसके बाद सीटी के अंतर्गत जो एग्जाम आने वाली है, उस सभी एग्जाम्स के लिए ये करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे अहम रोल क्यों है? क्योंकि जनवरी से लेकर के अगस्त तक का तो स्पेशली अभी जो हाल ही की एग्जाम होने वाली है ना, उसके अंदर ये डेफिनेटली ये करंट अफेयर पूछा जाने वाला है। आज की क्लास में कुछ नई नियुक्तियों से रिलेटेड चीज़ों को लेकर के हम बात करेंगे, उसी के साथ में हम उनसे रिलेट करते हुए पुराने फैक्ट को लेकर के भी बातचीत करेंगे, जो किस तरीके से हर बार उनसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। सभी का स्वागत है गाइज, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे सभी लोग? सब बढ़िया मजे में? उम्मीद है रक्षाबंधन अच्छे से मना करके आए होंगे सभी लोग। ध्यान दीजिएगा, आज की क्लास में कुछ फैक्ट जो कि मैंने आपको आपके ग्रुप में टेलीग्राम में भी शेयर किया था, कुछ फैक्ट जो अभी सामने आएंगे, क्लास चलेगी तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो voice clarity, picture quality all okay है क्या? और ये क्लास आपको यूट्यूब पे भी आज देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यूट्यूब के ऊपर भी अगर आप इसको देख रहे हैं तो क्लास का रिव्यू जरूर दीजिएगा, कैसा लग रहा है ये फैक्ट, आप पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा एंड तक, आपको चीज़ें समझ में आएगी कि मैं हमेशा कहता हूँ ना कि पढ़ते सभी और पढ़ाते सभी है। ध्यान दीजिएगा, पढ़ते सभी और पढ़ाते सभी, लेकिन पढ़ना क्या है और पढ़ाना क्या है, ये चीज़ जिस दिन जान गए ना उस दिन सारा कल्याण हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सब बढ़िया मज़े में मना के आगे अच्छे से रक्षाबंधन। चलिए ध्यान दीजिएगा, आप अलग-अलग कोर्स जिसकी भी तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन इन सभी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। रेडी गाइज? एक बार जल्दी से बता दीजिए, ऑल ओके? चलिए स्टार्ट करते हैं। Rajasthan Current Affairs के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपसे पूछी जाएगी वो किस तरीके से, किस बेस पे आपसे पूछा जा सकता है, वो सारे फैक्ट को लेकर के हम चीज़ चीज़ों को लेकर के बातचीत करेंगे, ठीक है गाइज, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन हमारा स्टार्ट होता है। पहले अगर आप इसको यूट्यूब के ऊपर देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं इससे पहले की क्लासेज, ये क्लास नंबर थर्टीन है, इससे बारह क्लास हो चुकी है। बाकी फैक्ट की क्लास अलग है, लेकिन जनवरी से अगस्त की क्लास है, ये क्लास थर्टीन है जिसको लेकर के मैं बातचीत करने वाला हूँ। क्लियर है गाइज? रेडी है? हमारा पहला सवाल है, पहला प्रश्न है कि हाल ही में प्रदेश के मुख्य सूचना आयुक्त पांचवें नंबर के किन्हें बनाया गया है? ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगामी एग्जाम में आपको डेफिनेटली देखने को मिल सकता है कि हाल ही में प्रदेश के नए मुख्य सूचना आयुक्त, ठीक है, किन्हें बनाया गया है, जो कि कौन से नंबर के हैं, पांचवें नंबर के हैं। ध्यान दीजिएगा, तो जवाब होगा एम एल लाठर, ठीक है। एम एल लाठर कौन है? ये एक्स आईपीएस ऑफिसर है, पूर्व जो है आईपीएस अधिकारी हैं, जिसे आईपीएस का आपको पता होगा यूपीएससी के थ्रू लगते हैं, ठीक है। पुलिस सेवा में मुख्य अधिकारी होते हैं, उन्हें आईपीएस बोला जाता है, इंडियन पुलिस सर्विस।
ध्यान दीजिएगा, इनकी नियुक्ति कब हुई है? 5 जुलाई 2024 को। अब इससे रिलेटेड कुछ सवाल बनते हैं, ठीक है, उनको समझ करके चलिएगा। हम बात करेंगे एम एल लाठर कौन है, क्या डायरेक्टली इनको यहाँ पे मुख्य सूचना आयुक्त बना दिया गया, क्या इससे पहले भी इस विभाग के अंदर किसी रूप में कार्यरत थे क्या? ये सवाल सोचने को बनता है। क्या किसी को पता है एम एल लाठर इससे पहले किस पद पर आसीन थे? अगर किसी को पता है तो एक बार जवाब दे दीजिए। किसी को पता है कि एम एल लाठर हैं वो इससे पहले किस पद पर आसीन थे? बताइए। सभी को नमस्कार, जय श्री श्याम। एम एल लाठर इससे पहले किस पद पर आसीन थे? ये इसी विभाग के अंदर, ध्यान से समझिएगा, इस विभाग के अंतर्गत ये पहले सदस्य के रूप में कार्यरत थे, उनके बारे में बात करूंगा, लेकिन इससे पहले समझिएगा, ठीक है, समझिएगा, कोई बात नहीं, मैं बता रहा हूं आपको कि ये सूचना आयुक्त यानी कि ये होता क्या है, ठीक है, ये होता क्या है जिसे कहा जाता है आर आई सी। ये आर आई सी क्या है इसको समझना होगा। आर आई सी के बारे में कौन-कौन जानते हैं बताइएगा। आर आई सी क्या होती है? आर आई सी का मतलब होता है राजस्थान सूचना आयोग, राजस्थान इंफॉर्मेशन सेंटर। देखिए हमें रटना नहीं होगा, हर चीज़ को हमें समझ करके चलना होगा। आर आई सी, ठीक है, आर आई सी का मतलब क्या है? राजस्थान सूचना आयोग। ये है क्या, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, ये भी चीज़ें अगर आप पॉलिटी से रिलेट करते हुए पढ़े ना, आप करंट अफेयर में भी बहुत सी चीज़ें पढ़ करके चल रहे हैं, ठीक है। सूचना एक्ट 2005, राजस्थान इंफॉर्मेशन सेंटर, ठीक है। अच्छा ठीक है, पहले ज्योति अगर आप ये बता रहे हो तो मुझे ये बता दीजिए कि ये राजस्थान सूचना आयोग की स्थापना कब की गई थी, जवाब दीजिए। राजस्थान सूचना आयोग की स्थापना कब की गई थी? आरआईसी की स्थापना आपसे पूछी जाती है, अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है। ज्योति वर्मा, अगर आप इस सूचना एक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है, इसको लेकर के बात करूंगा। वेरी गुड ज्योति। इसकी स्थापना कब हुई थी गाइस? 13 अप्रैल 2006 को नहीं हुई थी निशु गोदारा, 18 अप्रैल 2006 को इसकी स्थापना हुई थी। ये आपसे पूछ लिया जाता है। 18 अप्रैल 2006 को आरआईसी यानी कि राज-, राजस्थान सूचना आयोग की स्थापना हुई थी। सर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, सूचना आयोग है क्या? आपने नाम सुना होगा आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, सूचना का अधिकार, नाम सुना है। ये सूचना का अधिकार सर्वप्रथम कहाँ पे लागू हुआ था, ये भी सवाल बनता है, जवाब दीजिएगा। सूचना का अधिकार है, राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई, सर्वप्रथम ये नियम कहाँ लागू हुआ था?
सूचना का अधिकार सर्वप्रथम कहाँ पर लागू हुआ था, ये सवाल बनता है। राजस्थान में कब लागू हुआ था और इसके पीछे किनका हाथ है, इसे लागू करवाने में इसके पीछे किसकी मेहनत है? जवाब दीजिए। बिल्कुल सही जवाब है। देश के अंदर सूचना, ये राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई का जो नियम है, जो कानून है, जो सर्वप्रथम राजस्थान एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे सर्वप्रथम ये सूचना का अधिकार लागू हुआ था। राजस्थान में कब लागू हुआ था, इसे किस नाम से जाना जाता है? जवाब दीजिए, इसे किस नाम से जाना जाता है? बताइए, पता है या मैं बताऊं? सर्वप्रथम राजस्थान में कब लागू हुआ था सूचना का अधिकार, किसी को पता है? अगर नहीं पता है तो मना कर दीजिए, टाइम अपना भी वेस्ट मत कीजिए और सामने वाले का भी, क्योंकि बाद में आप इसको रिकॉर्डेड फॉर्म में देखते हैं या यूट्यूब पे भी अगर बच्चे देखेंगे तो उनका टाइम ख़राब नहीं होना चाहिए। चुपचाप मत बैठे रहा करो, अपनी आदतें सुधार लो। नहीं पता है क्लियर कट बोला करो, फालतू में बैठे रहने से याद नहीं आ जाएगा आप लोगों को। ध्यान दीजिएगा, आपने अब तक यही पढ़ा होगा कि सूचना का अधिकार जो है यहाँ पे कब लागू हुआ था, 2005 के अंदर लागू हुआ था। लेकिन इससे पहले की भी एक जो है, अगर हम डिटेल में जाए ना तो उससे पहले बहुत बड़ी बात है, ठीक है, उसको समझना ज़रूर होगा। राजस्थान में सूचना का अधिकार 2005 में तो जो लागू हुआ ना, 2005 में ये संपूर्ण देश में लागू हुआ था। संपूर्ण देश में सूचना का अधिकार कब लागू हुआ था, ध्यान से समझ लीजिएगा। संपूर्ण देश के अंदर अगर मैं बात करूँ ना लाडलो, तो संपूर्ण देश में सूचना का अधिकार कब लागू हुआ था, किस किस को पता है? <clears throat> सूचना का अधिकार जो है वो संपूर्ण देश में कब लागू हुआ था, किस किस को पता है? जल्दी से जवाब दे दीजिए। 12 अक्टूबर 2005 को। इसे संसद में कब पेश किया गया, ये भी एक सवाल बनता है, जवाब दीजिएगा। इसे संसद में कब पेश किया गया, किस किस को पता है? सूचना के अधिकार को संसद में कब पेश किया गया? वेरी गुड निशु गोदारा, ठीक है। ये संसद में कब पेश हुआ? संसद में 12 मई 2005 को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं। 12 मई 2005 को। इसके ऊपर राष्ट्रपति के सिग्नेचर कब हुए? जवाब दीजिएगा, इसके ऊपर राष्ट्रपति के सिग्नेचर कब हुए?
जवाब दीजिए। और 2005 के अंदर राष्ट्रपति कौन थे? जवाब दीजिए, 2005 के अंदर राष्ट्रपति कौन थे? वेरी गुड सरिता, 15 जून 2005। 2005 में हमारे राष्ट्रपति कौन थे? महामहिम। जवाब दीजिएगा, 2005 के अंदर भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तुक्का मत मारिएगा, राष्ट्रपति के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, किस टाइम पे कौन राष्ट्रपति था, उस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन थे, ये सब चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। 2005 के अंदर भारत के राष्ट्रपति कौन थे? लगाइए तुक्के, तुक्के लगाओगे ना? निशु बोल रही है अब्दुल कलाम, चंचल अब्दुल कलाम। श्योर है आप लोग? कंफर्म है? अब्दुल कलाम का कार्यकाल कब से कब तक का रहा था? गौरव, माननीय अब्दुल कलाम साहब का कार्यकाल कब से कब तक का रहा था? एपीजे अब्दुल कलाम 2002 से 2007। चंचल श्योर हैं आप? निशु गोदारा, ठीक है। तो उस टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे? एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, याद रहेगा एपीजे अब्दुल कलाम। इसके बाद में ये जैसे राष्ट्रपति की स्वीकृति होती है ना, तो उसके बाद स्वीकृति मिलते ही वो कानून का रूप ले लेता है। लेकिन 12 अक्टूबर 2005 को सभी जो धाराएँ हैं ना, वो पूर्णतः, ठीक है, पूर्णतः 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। ये बात समझ में आ जाएगी आपको। आप ध्यान दीजिएगा, इस चीज़ को लेकर के कुछ चीज़ें समझिएगा। सर 2005 में जो संपूर्ण देश में लागू हुआ, तो आप ऐसे कैसे कह सकते हैं कि राजस्थान के अंदर, ध्यान से समझिएगा। और अगर फिर आपको अच्छा लगे कि सर पॉलिटी भी पढ़नी है तो बताइएगा ज़रूर। राजस्थान के अंदर आप कैसे कह सकते हो कि सर्वप्रथम लागू हुआ था 12 अक्टूबर को, तो यहीं पे हुआ था। हम थोड़ा सा पहले चलते हैं, आज से लगभग साढ़े तीन दशक पहले, लगभग साढ़े तीन दशक, या मैं तीन दशक कह के चलूँ, एक दशक में दस वर्ष होते हैं, ठीक है, लगभग बता रहा हूँ, साढ़े तीन हो गए या नहीं हुए? नहीं, साढ़े तीन नहीं हुए, तीन दशक आप लगभग मान करके चल सकते हैं, क्योंकि ये बात है कब की, नब्बे की बात है, ठीक है। कई जगहों पे आपको साढ़े तीन देखने को मिलेगा, लेकिन ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ था ना, वो कब हुआ था, अभी ये तीसरे तीन दशक लगभग मान करके चल सकते हैं आप इस चीज़ को। थोड़ा सा जानना चाहोगे या फिर टिक लगाना है, क्वेश्चन पढ़ करके चलना है? जानना चाहते हो एक बार कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, अच्छा लग रहा है ये चीज़ें जान करके बताइएगा, ठीक है। अगर हम इसको लेकर के थोड़ी सी बातें करते हैं तो ध्यान से समझ करके चलिएगा। <clears throat> ये बात है।
राजस्थान के अंदर अगर हम प्रवेश करते हैं, इसकी पीडीएफ भी मैंने आपको टेलीग्राम पे शेयर की है, आपने देखा होगा। 1990 से 2000 का जो दशक था ना, वो राजस्थान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहा था। एक क्वेश्चन जरूर आता है आपको राजस्थान में महिलाओं की भूमिका से रिलेटेड, कंफर्म एक क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में राजस्थान की में देखने को मिलता है, जिसमें से इसमें से क्वेश्चन आपको अधिकतर सबसे ज़्यादा यहाँ से देखने को मिलता है। 1990 से दशक 2000 तक के इस दशक की बात करूँ तो ये दशक बहुत इंपॉर्टेंट रहा है। सूचना के अधिकार या ये जो सूचना वाला जो एक कह सकते हैं ना कि ये कहाँ से जाकर के ये आग है ना, वो चिंगारी निकली थी, वो कहाँ से निकली थी, क्या आपको पता है किसी को? सूचना के अधिकार की सुगबुगाहट जिसे बोला जाता है वो कहाँ से स्टार्ट हुई थी, किस किस को पता है इस चीज़ के बारे में, किस किस को पता है बताइए? राजस्थान के किस क्षेत्र से सूचना के अधिकार की सुगबुगाहट स्टार्ट हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आरएस वाले इस वीडियो को देख रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा, जवाब दीजिए। आरएस वाले बच्चे भी अभी जो पेड बैच के अंदर इंक्लूड है वो बताइए एक बार, इसकी सुगबुगाहट कहाँ से स्टार्ट हुई थी? गूगल वूगल करने की ज़रूरत नहीं है, अगर सच्चाई में पता है तो बताइए। ध्यान दीजिएगा, इसकी सुगबुगाहट अगर मैं बात करूँ ना, सुगबुगाहट, ठीक है, या मैं कहूँ कि शुरुआत, या अगर मैं बात करूँ चिंगारी, वो कहाँ से मिली थी, ठीक है, इसकी चिंगारी कहाँ से मिली थी? नहीं, अजमेर से नहीं हुई थी। इसकी चिंगारी कहाँ से हुई थी? तो चिंगारी का सुनिएगा, राजसमंद, राजसमंद के भीम क्षेत्र से। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है लाडलो, राजसमंद के भीम क्षेत्र से लगभग 30 साल पहले की ये बात है। उन्नीस सौ पचानवे पे तो हम बाद में आएंगे, निशु गोदारा, थोड़ा रुकिए, गूगल करने से पहले रुकिए, ठीक है। यहाँ पे 1990 से 2000 के तहत बात करूँ तो राजसमंद के भीम क्षेत्र से ये सुगबुगाहट स्टार्ट हुई थी। इस सुगबुगाहट को हवा देने वाले दो लोग थे, वो कौन थे? जवाब दीजिएगा, ठीक है। इस सुगबुगाहट को हवा देने वाले दो लोग थे, वो कौन थे पता है? ठीक है, इसको हवा देने वाले कौन थे? अरुणा रॉय।
ठीक है, और निखिल, निखिल डे, ये दो लोग थे। केजरीवाल पे हम बाद में आएंगे मैडम, राजस्थान की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे केजरीवाल साहब का कोई रोल नहीं है, उनके बारे में भी बात करूँगा, ठीक है। अच्छा तो लग रहा है सर करंट में आप इतना एक्स्ट्रा क्यों पढ़ा के चल रहे हो, हमें चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी होगा। अरुणा रॉय और निखिल डे, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी थी सर, ये भी सवाल आता है सर, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी थी, ठीक है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी थी। ये एक मामला है कि किसी वर्कर थे जिसे किसान संघ, जो मजदूर संघ, वो शक्ति संगठन के नाम से जाना जाता था इसको, ठीक है, मजदूर शक्ति संगठन, इसको ऐसे करके एम के से ऐसे कुछ नाम से जाना जाता है, याद है क्या आपको? ठीक है, याद है क्या किसी को? इसको एम के एस के रूप में जाना जाता था, एम के एस मजदूर किसान शक्ति संगठन, मजदूर किसान शक्ति संगठन। इन्होंने अपने मेहनताने के लिए कोशिश की, इन्होंने जवाब मांगा क्योंकि गलत तरीके से मेहनताना उठाया जा रहा था वहाँ से। इन्होंने सूचना मांगी कि वो मेहनताना किन को दिया जा रहा है, तो वहाँ से जिस संगठन में ये काम करते थे वहाँ से इन्हें जवाब नहीं दिया गया। उसके बाद में इसको लेकर के अरुणा रॉय, ठीक है, इस संगठन के नेतृत्व के अंदर इसके अधीन अरुणा रॉय और जो निखिल डे हैं इनके द्वारा मिलकर के, अभी शॉर्टकट में बता रहा हूँ इस चीज़ को, इनके द्वारा मिलकर के, ठीक है, यहाँ पे ये इसको लेकर के पहली जो आवाज़ है ना, ठीक है, यहाँ पे 1990 में उठाई गई थी। 1990 में इसको लेकर के इसको आवाज़ उठाई गई थी। कब, आपसे ये भी पूछा जाता है तो मई 1990 में भीम क्षेत्र के अंदर आपसे पूछा जाता है, ठीक है, भीम क्षेत्र के भी कौन सी जगह के अंदर, तो अगर आपसे पूछा जाता है भीम क्षेत्र के भी पाटिया चौड़ा नामक एक जगह है, ठीक है, वहां पर ये मामला उठाया गया था। इतना डेप्थ एग्जामिनर जाएगा तो वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आगे बात समझ में, ये मामला सुर्खियों में सबसे ज़्यादा कब आया था, ठीक है, इसको लेकर के पता है किसी को ये मामला सबसे ज़्यादा सुर्खियों में कब आया था, बताइए, पता है?
उन्नीस सौ छियानवे के अंदर, उन्नीस सौ छियानवे के अंदर ब्यावर के अंदर, ब्यावर के अंदर इकतालीस दिन तक इसको लेकर के धरना चला था। इकतालीस दिन तक इसको लेकर के धरना चला था कब? ब्यावर के अंदर, ठीक है। उसके बाद में, इसके बाद में जो सबसे बड़ा धरना हुआ था ना, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर हुआ था। उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर, ठीक है। कितने दिन चला था? चौवन दिन चला था। कहाँ पर हुआ था ये? जयपुर के अंदर हुआ था। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। कितने लोगों के द्वारा किया गया था? पाँच हजार लोगों के द्वारा मिल करके इसको लेकर के धरना दिया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये चीज़ें समझिएगा। पहला सबसे बड़ा धरना कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ छियानवे में, जो उस टाइम का बड़ा था, ब्यावर के अंदर, जो कि इकतालीस दिन तक चला था। उसके बाद में उन्नीस सौ सत्तानवे में चौवन दिन तक इसका लेकर के धरना दिया गया था। किन के नेतृत्व के अंदर? अरुणा रॉय और निखिल डे के नेतृत्व के अंतर्गत, ठीक है। समझिएगा इस चीज़ को। पाँच हजार लोगों के द्वारा। उसके बाद में आपको पता होगा कि उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर गहलोत जी कब आए थे? सत्तानवे में आए थे, अट्ठानवे में आए थे, निन्यानवे में आए थे? याद है आपको? गहलोत सरकार सर्वप्रथम अशोक गहलोत सत्ता में कब आए थे? जवाब दीजिए जल्दी से, ये चीज़ें आपको बताई हुई है। सत्तानवे में आए थे या अट्ठानवे में आए थे? ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे में सबसे बड़ा आंदोलन हुआ था। सर्वप्रथम अशोक गहलोत का कार्यकाल क्या था? अट्ठानवे से 2003 था या सत्तानवे से 2002 था? ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। उसके बाद में 2000 के अंदर इस सूचना का अधिकार अधिनियम 2000 के नाम से जाना जाता है। इसको बाद में संशोधित करके उसको 2005 किया गया था। ध्यान से समझिएगा, सूचना का अधिकार अगर आप कहीं भी पढ़ोगे तो सूचना का अधिकार 2000 के नाम से जाना जाता है, अधिनियम 2000 ही इसको कहा जाता है। अगर किसी ने पढ़ा होगा तो याद होगा आपको, इसीलिए इसको सूचना का अधिकार 2000 अधिनियम 2000 कहा जाता है। ठीक है, 2000 में जाकर के इसको लेकर के सुगबुगाहट चालू हुई थी, मतलब तत्कालीन गहलोत सरकार, तत्कालीन गहलोत सरकार ने इसके ऊपर एक्शन लिया गया था। ठीक है, इसे 2001 के अंदर अलग-अलग डेटा मिलेंगे आपको किताबों के अंदर, अलग-अलग जगह आपको ये भी देखने को मिलेगा कि इसे 2000 के अंदर लागू कर दिया गया था। नहीं, 2000 में इसको लेकर के विधेयक पेश किया गया था। ठीक है, इसको लेकर के विधेयक पेश किया गया था 2001 के अंदर। अगर प्रॉपर तरीके से मैं बात करूं तो राजस्थान में इसको 2001 के अंदर लागू किया गया था, लेकिन इसको विधेयक 2000 के नाम से ही जाना जाता है। अलग-अलग किताबों में आपको इसको 2000 भी बताया जाता है, लेकिन इसको लागू कब किया गया था? 2001 के अंदर लागू किया गया था। इसीलिए कहा जाता है कि देश में सबसे पहले सर्वप्रथम सूचना का अधिकार कहाँ लागू हुआ था? वो राजस्थान के अंदर लागू हुआ था। बोलिए, फैक्ट समझ में आया?
चीजें समझ में आई आपको? देखिए आज आप गहलोत सरकार के लिए कितना भी कहे, लेकिन गहलोत ने जितना किया है ना राजस्थान के लिए उतना कोई नहीं। मैं बीजेपी कांग्रेस में नहीं जाता, मैं किसी पार्टी को समर्थन नहीं करता, लेकिन जिस व्यक्तित्व को, ठीक है, जिन्हें मारवाड़ के गांधी कहा जाता है या मेवाड़ के गांधी कहा जाता है, आपको ये भी बताया था मैंने। जोधपुर मारवाड़ में आता है या मेवाड़ में आता है, इतना तो पता है। जवाब तो पूरा लिख करके हाँ जी हाँ जी ना जी ना जी नहीं। गहलोत साहब को कहाँ के गांधी कहा जाता है, मारवाड़ के या मेवाड़ के? ऐसे बहुत से क्षेत्र हैं जिसके अंदर राजस्थान सर्वप्रथम आता है, सर्वोपरि है। इसी के साथ पर्यटन को उद्योग का दर्जा देने वाला भी राजस्थान पहला राज्य है, ये भी मैंने आपको बताया था। मारवाड़ के गांधी कहा जाता है ना, तो किताबों में आपको 2000 ही बताया जाता है, अधिकतर जगहों पे आपको अलग-अलग चीज़ें देखने को मिलेगी, लेकिन 2000 ये विधेयक था जिसे लागू 2001 के अंदर किया गया। आगे बात समझ में। उसके बाद में संपूर्ण देश के अंदर ये लागू कब हुआ था? ये 2005 के अंदर हुआ था, जिसकी बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। बताइए कैसा लगा ये फैक्ट पूरा जान करके? थोड़ा सा और बात कर लेते हैं अरुणा राय जी के बारे में। बताइए करंट में चीज़ें एक्स्ट्रा पढ़ के बुरा तो नहीं लग रहा, अच्छा लग रहा है? बताइए। थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं अरुणा रॉय जी के बारे में। अरुणा रॉय जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, इनका संबंध कहाँ से, ये कौन थी? ये एक प्रशासनिक अधिकारी रह चुकी है, ध्यान दीजिएगा, ये एक प्रशासनिक अधिकारी रह चुकी है, यानी कि एक आईएएस ऑफिसर रह चुकी है, ठीक है, ये एक आईएएस ऑफिसर रह चुकी है। इनका संबंध कहाँ से है? इनका संबंध चेन्नई से है, जिसे पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था। इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म कब हुआ था अरुणा रॉय जी का? किस किस को पता है? सर हमें तो बुलाया ही नहीं गया था। बताइए। इनका जन्म हुआ था 26 जून 1946 को इनको जन्म हुआ था। इनके हस्बैंड का नाम क्या था? इनके हस्बैंड का नाम था, स्पाउस का नाम था संजीव रॉय, ठीक है, संजीव रॉय इनके हस्बैंड का नाम था। चीज़ें पूरी पढ़ो, पढ़ो तो नहीं, पढ़ो ही मत, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 26 जून 1946 को, कहाँ पे? मद्रास, जो कि अभी चेन्नई के नाम से जाना जाता है। इनके हस्बैंड का नाम था संजीव रॉय। क्लियर है? अब सर इतना क्यों बता रहे हो? बताना जरूरी है क्योंकि ये बहुत अहम भूमिका रखते हैं राजस्थान में। कैसे सर? इनको कौन-कौन से पुरस्कार दिए गए थे? इसी अधिनियम सूचना के अधिकार को लागू करवाने के तहत ये इतनी इनका वर्चस्व हो गया था कि इन्हें एशिया का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नोबेल पुरस्कार नहीं बोल रहा हूँ मैं, एशिया का नोबेल पुरस्कार दिया गया था अरुणा रॉय को, ठीक है। राजस्थान की प्रथम महिला जिन्हें एशिया का नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो कौन है? एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? जवाब दीजिएगा।
गौरव 26 जून ही है, मई नहीं है। एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है, किस पुरस्कार को कहा जाता है, पता है या नहीं पता है? एशिया का नोबेल पुरस्कार जो कहा जाता है, एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है, किसी को पता है? रमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का रमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रमन पे मैग्सेसे पुरस्कार, ये रमन मैग्सेसे कौन है, जवाब दीजिएगा। रमन मैग्सेसे कौन है, ये पुरस्कार क्यों दिया जाता है, जवाब दीजिए। नहीं पता। ये फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति है रमन मैग्सेसे। कौन है ये? फिलीपींस के ये पूर्व राष्ट्रपति हैं, इनकी याद के अंदर ये पुरस्कार दिया जाता है। सर्वप्रथम ये पुरस्कार कब दिया गया था? सर्वप्रथम ये पुरस्कार कब दिया गया था? सर्वप्रथम ये पुरस्कार 1958 के अंदर दिया गया था। सर ये पुरस्कार क्यों दिया जाता है? ये पुरस्कार सरकारी सेवा में कुछ उत्कृष्टता, सामाजिक सेवा में, या आपने समाज या सरकारी सेवा में या देश या समाज के लिए कुछ उत्कृष्ट योगदान दिया हो तो उस क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। आ गई बात समझ में? तो अरुणा रॉय, इनको रमन मैग्सेसे पुरस्कार कब दिया गया था, यह भी एक सवाल बनता है, ठीक है, जवाब दीजिएगा। अरुणा रॉय को कब दिया गया?
बताइए। अरुणा रॉय को ये पुरस्कार, अरुणा रॉय को ये पुरस्कार कब दिया गया था? 2000 के अंदर। ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, ये जरूर पूछा जा सकता है। सन 2000 के अंदर, ये 2000 रुपये मत समझ लेना भाई, ठीक है। सन 2000 के अंदर अरुणा रॉय को रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया था, इम्पोर्टेंट है। इसी के साथ में इनको और कौन-कौन से पुरस्कार मिले हुए हैं, जवाब दीजिएगा। इन्हें लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अवार्ड भी दिया गया है, लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अवार्ड कब दिया गया था? 2010 के अंदर। एक और प्रमुख पुरस्कार है जो इनको दिया गया है, जवाब दीजिए। नानी पालकी वाला पुरस्कार। एक प्रमुख पुरस्कार और है जो कि इनको दिया गया है, इन्हें मेवाड़ सेवाश्री पुरस्कार से भी नवाजा हुआ है, ठीक है। इनके बारे में जितना पूछा जाए, ये चीज़ें इससे बाहर आपको फैक्ट नहीं पूछा जाएगा, सब चीज़ें मैंने आपको बताई है। मेवाड़ सेवाश्री पुरस्कार भी इन्हें दिया हुआ है। थोड़ा सा अगर हम आरटीआई सूचना के अधिकार की अगर मैं बात करूँ तो इसमें केजरीवाल का भी हाथ आता है। अरविंद केजरीवाल जी ने आप जानते होंगे, ठीक है। अरविंद केजरीवाल वो हैं जो कि दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। इन्हें भी रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था। केजरीवाल भी एक आईएएस अधिकारी रह चुके, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। वो भी एक आईएएस अधिकारी रह चुके हैं। उन्हें भी, उन्होंने भी 2001 के अंदर जो राशन से जो गेहूँ मिलता है, जो चीज़ें मिलती है ना, सामान मिलता है, उसको लेकर के उन्होंने सूचना मांगने का जो है कोशिश की थी, लेकिन उन्हें ये सूचना नहीं दी गई थी। 2001 की बात है, ठीक है। केजरीवाल ने बहुत कुछ सहा था इस चीज़ को लेकर के। तो आज राजनीति में आकर के लोग भ्रष्ट हो जाते हैं, जो अभी का लगे हुए हैं भ्रष्टाचार के आरोप, वो बताया जा रहा हूँ, ठीक है। तो लेकिन उससे पहले बहुत ईमानदार व्यक्तित्व के धनी थे, ये एक आईएएस अधिकारी रह चुके हैं। 2000 वाला जो एक था ना, एक सत्र था, एक दशक था, उसके अंदर इन्होंने बहुत कुछ किया। अन्ना हजारे के साथ इन्होंने जो है लोकपाल बिल के लिए इन्होंने आंदोलन किए थे। उसके बाद में 2012 के अंदर इन्होंने क्या किया था, इन्होंने आम आदमी पार्टी का गठन किया था, याद होगा आपको। 2013 के अंदर ये सर्वप्रथम जो है सत्ता के अंदर आए थे, पहली बार दिल्ली के मुख्यमंत्री बने। उनचास दिन तक ये सर्वप्रथम बार हैं, उनचास दिन तक ही रहे थे शायद, ठीक है। उनचास दिन तक ये दिल्ली के प्रथम बार मुख्यमंत्री रहे।
ठीक है, ये अपनी ही सरकार के खिलाफ धरने पर बैठ गए थे। उसके बाद में ये वापस से पूर्ण समर्थन के साथ में आए। तो ये चीज़ें आपको पता होगी। रमन मैग्सेसे पुरस्कार की अगर हम बात करें तो केजरीवाल को भी रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला हुआ है। उन्हें कब मिला था क्या किसी को पता है? ठीक है, 2006 के अंदर अरविंद केजरीवाल को भी, अरविंद केजरीवाल को भी 2006 के अंदर रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला हुआ है। बताइए, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है चीज़ें? चाहे आप यूट्यूब ऐप कहीं पे भी देख रहे हैं तो अपनी राय, अपनी कमेंट ज़रूर दीजिएगा। मुझे अच्छा लगेगा कि आपके लिए और चीज़ें ये बेहतर करनी चाहिए क्या। मुझे लगा कि इसके बारे में पूरी डिटेल से आप लोगों के बा-, साथ बात करनी चाहिए, क्योंकि ये वो फैक्ट है जिसको लेकर के एग्जाम के अंदर डेफिनेटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, अब चलिए हम फिर से हमारे क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। बहुत से इंपॉर्टेंट फैक्ट को लेकर के अभी बात करनी है। हाल ही में प्रदेश में नए मुख्य सूचना आयुक्त पाँचवें बनाए गए। ठीक है, मतलब इससे पहले पाँच, ये चार मुख्य सूचना आयुक्त रह चुके हैं। सर, मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है, ये भी सवाल आता है। ठीक है, मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है, तो मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। ध्यान से समझ लीजिएगा, राज्यपाल के लिए के द्वारा की जाती है मुख्य सूचना आयुक्त की। सर, नॉर्मली मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? ठीक है, बताइएगा किस किस को पता है मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? जवाब दीजिए, क्या श्योर हैं आप? मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? अगर पाँच साल होता तो इनको, जो इनसे पहले कौन थे, पहले बताइए, इनसे पहले मुख्य डीबी गुप्ता नाम सुना होगा आपने, तो उनको तो 2020 में नियुक्त किया गया था, फिर अभी नए क्यों बना दिए गए अगर पाँच साल ही होता है तो? डीबी गुप्ता थे ना इनसे पहले, तो उन्हें कब नियुक्त किया गया था अगर आपको पता भी होगा तो जवाब दीजिए जल्दी से।
वेरी गुड सरिता, 2019 में संशोधन हुआ था केंद्र सरकार के द्वारा, जिसे तीन साल कर दिया गया। और उम्र कितनी है सरिता, ये भी बताइए। देखिए भाई सभी लोग, एक मिनट, कुछ टेक्निकल आपके कमेंट मुझे प्रॉपर शो नहीं हो रहे, आप तब तक जवाब दीजिए। डीबी गुप्ता को कब बनाया गया था, जवाब दीजिए। कार्यकाल 2019 में जो संशोधन हुआ था उसके तहत कितना कर दिया गया, तीन साल का कर दिया गया। 2020 में, दिसंबर 2020 के अंदर जो है <coughs> दिसंबर 2020 के अंदर है, इन्होंने किनका स्थान लिया है, डीबी गुप्ता का। ये दिसंबर 2020 से इनकी नियुक्ति हुई थी। तीन वर्ष के लिए जो है इनका कार्यकाल होता है, बाकी केंद्र सरकार के ऊपर भी डिपेंड करता है, इसमें बदलाव किया जा सकता है समय अंतराल। क्या इनको पद से हटाया जा सकता है, किनके द्वारा हटाया जा सकता है, और राज्यपाल के द्वारा इनको पद से हटाया जा सकता है। वही नॉर्मल जो सबके आते हैं कदाचार की स्थिति में, ठीक है, या फिर ऐसी कुछ इनकी एक्टिविटीज कुछ चीज़ें होती है, उस कंडीशन के अंदर उनको हटाया जा सकता है। क्लियर है। इसके अंदर मैक्सिमम कितने सदस्य हो सकते हैं और जो है आरआईसी, इसका अध्यक्ष कौन होता है? राज्य सूचना अधिकार जो है ना, आरआईसी का अध्यक्ष कौन होता है, जवाब दीजिए जल्दी से। आरआईसी का अध्यक्ष कौन होता है, जल्दी जवाब दीजिए। अभी तो हमारा पहला ही क्वेश्चन चल रहा है।
वेरी गुड। मैक्सिमम कितने सदस्य हो सकते हैं? मैक्सिमम इसके अंदर दस सदस्य हो सकते हैं। मैक्सिमम सदस्य दस हो सकते हैं। आरआईसी का अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री। ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आरआईसी का अध्यक्ष कौन होता है? सीएम। अभी वर्तमान में कौन है? भजनलाल सरकार। इस संस्था को, ठीक है, एक साल के अंदर अपनी रिपोर्ट सरकार को पेश होनी करनी होती है और सरकार के द्वारा इसे विधानसभा के पटल पर प्रस्तुत की जाती है। एक मुख्य सूचना आयुक्त होता है, ठीक है, और दस मैक्सिमम हो सकते हैं। अभी वर्तमान में कितने सदस्य हैं? जवाब दीजिए। अभी वर्तमान के अंदर राज्य के अंदर जो आरआईसी में कितने सदस्य हैं? पहले चार थे, ध्यान से समझिएगा, पहले चार थे। इसके ऊपर जाऊं इससे पहले जो मुख्य सूचना आयुक्त हैं, ये पांचवें नंबर के मुख्य सूचना आयुक्त हैं M L Lathar. M L Lathar से पहले कौन कौन रह चुके हैं? तो पहला सवाल हमारा बनता है कि प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त, प्रथम सूचना आयुक्त बताइए, किस किस को पता है भाई? प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? जवाब दीजिए, ये जरूर पूछा जाता है। Shri M D Korani, M D Korani. दूसरे नंबर जवाब दीजिए भाई। प्रथम है एम डी कोरानी, दूसरे कौन है? अठारह अप्रैल 2006, वेरी गुड निशु गोदारा। दूसरे कौन है भाई? श्रीनिवासन, ठीक है। और तीसरे कौन है? चौथे तो सबको पता ही है, चौथे तो सबको पता ही है, श्री सुरेश चौधरी। गाइस अगर आपको एक क्लास सच में अच्छी लगे तो एक बार अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तीसरा नंबर, फोर्थ नंबर की अगर मैं बात करूं तो डी बी गुप्ता और पांचवें एम एल लाठर, ठीक है। इससे रिलेटेड कंफर्म क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एम एल लाठर की नियुक्ति कब हुई? इनकी कब हुई थी? दिसंबर 2020। और इनकी कब हुई? 5 जुलाई 2024। ये पूछा जा सकता है, याद रहेगा। एम एल लाठर ये पूर्व है।
सूचना आयुक्त भी रह चुके हैं, ठीक है, मतलब जो पूर्व सूचना आयुक्त सदस्य भी रह चुके हैं। क्लियर है? ये पूर्व सूचना आयुक्त के सदस्य भी रह चुके हैं। उसके बाद इनको मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया है। एक और सवाल आता है, वर्तमान में कितने सदस्य हैं? हाँ जी, डीबी गुप्ता के टाइम पर वर्तमान में कितने सदस्य हैं, किस किस को पता है, जवाब दे दीजिए, बताइए। वर्तमान में तीन, सुरेश चंद्र गुप्ता, महेंद्र कुमार पारेख, ठीक है, और तीसरे कौन है? टीकाराम शर्मा। ये तो याद रहेंगे आपको। मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? दस। वर्तमान में कितने हैं? तीन। इससे पहले डीपी गुप्ता के टाइम कितने थे? चार। याद रहेगा। उसके उनके टाइम पे कौन कौन थे? राजेंद्र प्रसाद जी, लक्ष्मण सिंह जी, एम एल लाठर और शीतल धनखड़, ये चार सदस्य थे, ठीक है, ये चार सदस्य डीबी गुप्ता के टाइम थे, याद रहेगा। और अभी वर्तमान में कितने हैं? तीन। क्लियर है क्या? मजा आ रहा है? जो छुट्टियां हुई ना दो तीन दिन की, उनकी सारी कसर निकल रही है। हाँ, शीतल धनखड़ बताया ना सरिता जी, धनखड़ जाट ही साहब होते हैं, तो जाटों को कैसे भूल सकते हैं भाई। शीतल धनखड़ सरिता जी, ठीक है, जाटों की छोरी है सर, हमारे जाटों की छोरी का नाम कैसे ना लिया।
चलिए, अच्छा लग रहा है। चलिए क्वेश्चन के ऊपर फिर से चलते हैं हम। और कुछ फैक्ट बचे हो तो बता देना गौरव। अच्छा लग रहा है। हाल ही में प्रदेश में नए सूचना आयुक्त बनाए गए हैं, तीन सदस्य हैं जो तीन मुख्य तीन सूचना आयुक्त बनाए गए हैं, सुरेश चंद्र गुप्ता, महेंद्र कुमार पारख और टीकाराम शर्मा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि प्रदेश में राज्य सूचना आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो 18 अप्रैल 2006 को राज्य के अंदर, प्रदेश के अंदर मुख्य ये राज्य सूचना आयोग की स्थापना की गई थी। क्लियर है क्या? प्रथम सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? कोरानी साहब। ये जरूर पूछा जाता है। प्रथम से रिलेटेड आपके कोर्स के अंदर मैंने जो फाइल दे रखी है ना, प्रथम व्यक्तित्व है, प्रथम महिला, इन चीज़ों को जरूर पढ़ लेना। cet के एग्जाम, RAS के एग्जाम, कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो तो फिर पता चलेगा कि उमेश सर ने ये कोर्स कैसे डिजाइन किया हुआ है। तो बाकी लोग अगर आप इनकी तैयारी कर रहे हो तो इनकी कोर्सेज आपको Umesh Sharma Academy के ऊपर अवेलेबल है, नीचे लिंक दिया हुआ है, एक बार जा कर के विजिट जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, चले आगे। चलिए एक और सबसे बड़ा सवाल जिसको लेकर के काफ़ी कंफ्यूज थे बच्चे, ठीक है, हाल ही में राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल कौन बने हैं, कि सर कौन से नंबर के हैं? ये सवाल था ना आप लोगों का, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग डेटा मिल रहे हैं, ये भी सवाल था आप लोगों का। हाल ही में राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल कौन बने हैं? हरिभाऊ किशन राव बागड़े। हरिभाऊ किशन राव बागड़े हैं राजस्थान के। इनको लेकर के इनकी नियुक्ति की जो घोषणा है वो कब की गई थी? नियुक्ति कब की गई थी? तो कब की गई थी इनकी नियुक्ति? 28 जुलाई 2024 को इनकी नियुक्ति की गई थी। लेकिन इन्होंने पदभार कब ग्रहण किया था? इन्होंने पदभार ग्रहण किया था 31 जुलाई 2024 को। ध्यान दीजिएगा। इनके साथ 9 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के, ठीक है, इनमें 2 केंद्र शासित प्रदेश भी थे, उनकी नई घोषणाएं हुई थी कार्यवाहक और राज्यपालों की। ये चीज़ याद रहेगी। एक और सवाल आता है, आना चाहिए ना, आप नहीं पूछोगे मन में रहेगा, सर पिछली बार इकतालीसवें, कई किताबों के अंदर आपको इकतालीसवें भी दिया हुआ है, ठीक है, यानी इकतालीसवें कौन, इनसे पहले कौन थे? कालराज मिश्र। सर उनको इकतालीसवें बताए रखे हैं। गौरव भट्ट बयालीस तैंतालीस चौवालीस को थे। गौरव पूरा बोलो, क्या बोल रहे हो? ठीक है, ये पैंतालीसवें, सर अधिकतर जगह ये पैंतालीसवें क्यों दे रखा है, और वैसे ये बयालीसवें थे क्योंकि कालराज मिश्र को इकतालीसवां नंबर दिया हुआ है, कई किताबों में आपने देखा होगा, तो वो कन्फ्यूजन है आपका। ये सवाल है ना आपका।
व्यक्तित्व के तौर पर, बिल्कुल सही है, ये व्यक्तित्व के तौर पर बयालीसवें नंबर के हैं और ऐसे अगर हम बात करें तो ये पैंतालीसवें नंबर के हैं। अगर हम बात करें तो राजस्थान के प्रथम, ठीक है, प्रथम राज्यपाल कौन थे? जवाब दीजिएगा। राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? जवाब दीजिएगा। राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? बोलिए जल्दी से, इसमें भी सोचना पड़ रहा है। अगर आपसे प्रथम राज्यपाल पूछे तो गुरुमुख निहाल सिंह ही आएगा, ठीक है, आगे बात समझ में। अगर राज्यपाल पूछे तो गुरुमुख निहाल सिंह ही आएगा, सवाई मान सिंह मत कर देना, क्योंकि सवाई मान सिंह के टाइम पर इस पद को राज प्रमुख के रूप में जाना जाता था। आगे बात समझ में, इस पद को राज प्रमुख के रूप में जाना जाता था। तो प्रथम राज्यपाल पूछे तो गुरुमुख निहाल सिंह ही रहेंगे। सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाले राज्यपाल कौन है? जवाब दीजिए मुझे। सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाले राज्यपाल कौन है? किस किस को पता है? जवाब दीजिए। यही थे गुरुमुख निहाल सिंह ही सबसे ज़्यादा समय के लिए रहने वाले। देश की, देश में प्रथम राज्यपाल कौन थे? बताइए, देश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? जवाब दीजिए जल्दी से, मैं ये चीज़ें आपको बता चुका हूँ। श्री चक्रवर्ती राजगोपालचारी गौरव श्योर हैं आप? प्रतिभा पाटिल थोड़ी थी, प्रतिभा पाटिल तो राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल थी। गौरव श्योर हैं आप? किसी भी राज्य के, देश के किसी भी राज्य के प्रथम राज्यपाल किन को बनाया गया था, कौन बने थे? गौरव भट्ट के अनुसार सी चक्रवर्ती राजगोपालचारी, क्या आप एग्री करते हैं इस बात को? जवाब दीजिए। गौरव आप श्योर हैं? और प्रथम महिला राज्यपाल कौन थे? सी राजगोपालचारी को सर्वप्रथम किस राज्य का राज्यपाल बनाया गया था? गौरव भट्ट अगर आप कह रहे हैं कि यही थे तो पूरा जवाब दिया करो।
जिनको नहीं पता अपने होमवर्क में नोट डाउन कीजिए इस चीज़ को। उत्तर प्रदेश, क्या आप श्योर हैं कि सरोजनी नायडू कौन थे? सरोजनी नायडू कौन थे? अपने होमवर्क में नोट डाउन कीजिए। काफ़ी दिनों से होमवर्क नहीं मिल रहा ना आप लोगों को। जो यूट्यूब पे देख रहे हैं मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक अलग तरीके से एक पैटर्न दिया जाता है जो एक आपको होमवर्क के रूप में दिया जाता है। इसका फ़र्क क्या होता है, ऐसे तो चीज़ें मैं यहाँ पे भी बता रहा हूँ, उसका फ़र्क ये होता है कि इसके साथ आपको बहुत सी चीज़ें खुद से पढ़ने को मिलता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आप टीचर के भरोसे रहोगे आप कभी भी सक्सेस नहीं हो पाओगे। सेवेंटी थर्टी का रेशियो चलता है यहाँ पे, सत्तर परसेंट अगर मैं कर रहा हूँ तो तीस परसेंट कम से कम आप भी कीजिएगा। अच्छा, सरोजिनी नायडू ने एक बात कही थी कि राज्यपाल के लिए कही थी या राष्ट्रपति के लिए कही थी कि एक सोने की चिड़िया, मतलब एक पिंजरे के अंदर जो एक सोने की चिड़िया होती है ना, वो किसके लिए कहा गया था? भारत की फर्स्ट महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू। अच्छा ठीक है, एक और सवाल का जवाब दीजिए हमें। ये चीज़ आपका होमवर्क हो गया। सरोजिनी नायडू के बारे में मैंने पहले भी ये चीज़ें बताई हुई है, बस आपको रिकॉल करने के लिए। राजस्थान के ऐसे कौन से राज्यपाल थे जो कि rpsc के चेयरमैन भी रह चुके हैं? जवाब दीजिए, राजस्थान के ऐसे कौन से राज्यपाल थे जो कि rpsc के चेयरमैन भी रह चुके हैं? वेरी गुड। मैं चीज़ें सिर्फ आपकी माइंड में डाल रहा हूँ, ये चीज़ें रिकॉल होनी चाहिए आपको। राजस्थान के ऐसे कौन से राज्यपाल थे जो कि rpsc के चेयरमैन भी रह चुके हैं? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। वेरी गुड चंचल। रघुकुल तिलक, रघुवर रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन निभाई। ठीक है, रघुकुल तिलक एक ऐसे राज्यपाल रहे हैं राजस्थान के जो कि rpsc के चेयरमैन भी रह चुके हैं। rpsc की स्थापना कब हुई थी ये मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ, तो जवाब दे दीजिए। आरएस वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, rpsc की स्थापना कब हुई थी? जवाब दीजिए भाई, पहले भी बताया हुआ है। और इसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी? जवाब दीजिए। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, निशु गोदारा, क्या आप श्योर हैं? और इनकी स्थापना कहाँ पर हुई थी? बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। कई लोग जो पहली बार देख रहे होंगे सोच रहे होंगे कि गलत पढ़ा रहे जयपुर में थोड़ी अजमेर में, नहीं, इसको अजमेर में बाद में ट्रांसफ़र किया गया था। तो चलिए ये भी बता दीजिए कि इसको अजमेर में कब ट्रांसफ़र किया गया था, जवाब दीजिएगा। अब पता चल रहा हमने क्या पढ़ा था और क्या चीज़ें हमारे कैसे काम में आती है।
इकतीस अगस्त 1950 को। वेरी गुड, अच्छा लग रहा है चीज़ें कब कहाँ से क्या पूछी जाए। अच्छा, इकतीस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को क्या हो रहा है भाई? गौरव और निशु उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ था ना? वेरी गुड, इसे कहते हैं निंदक नीरे राखी है। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को अजमेर में इसका ट्रांसफ़र हुआ था। कोई बात नहीं, गलतियाँ होती है, एक दूसरे की गलतियाँ सुधारने के लिए पीछे बैठे हैं ना, वही चीज़ होनी चाहिए। अब अच्छा तो लग रहा है ना, जो चीज़ें सर ने पढ़ाई थी वो कहाँ कहाँ काम में आ रहा है। अभी तक हमने सिर्फ दो क्वेश्चन किए हैं, लेकिन दो क्वेश्चन में हमने बहुत कुछ पढ़ा है। ठीक है, एक जब आप पॉलिटी पढ़ाऊंगा या आप पढ़ रहे हैं तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि पद पर रहते हुए कौन-कौन से ऐसे राज्यपाल थे जिनकी मृत्यु हो गई, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इस चीज़ के ऊपर भी ध्यान दीजिएगा। एक आपसे ये पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी राज्यपाल थी कि जिन्हें कार्यवाहक के तौर पे रहते हुए रह, रहते रहते ही उन्हें परमानेंट यहाँ के राज्यपाल नियुक्त किया गया था। बिहार की कौन थे? आपको ऐसा पता है जिनको कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया और राज्यपाल बनाया गया था, लेकिन उस कार्यवाहक के तौर पे रहते रहते ही एक ही प्रथम एक ही ऐसी राज्यपाल थी जिनको उनको नेक्स्ट डे ही, ठीक है, एक तो होता बीच में बीच में दूसरा कार्यवाहक आ गया, लेकिन नेक्स्ट डे ही उनको वहाँ की पूर्णतः राज्यपाल का दर्जा दे दिया गया। कौन थे वो? प्रभा राव के बारे में सुना होगा आपने, प्रभा राव के बारे में सुना होगा आपने, जिन्हें तीन बारह दो हज़ार नौ को, ठीक है, कार्यवाहक के तौर पे नियुक्त किया गया था और चौबीस जनवरी 2010 को उनका वो कार्यकाल खत्म होते पच्चीस जनवरी 2010 को उनको परमानेंट बना दिया गया था। इसी आधार पर आप बोल रहे हो ना सर इकतालीसवें बयालीसवें क्या है, ठीक है, और इनकी पद पे रहते हुए इनकी भी मृत्यु हो गई थी। शायद ये ऐसी प्रथम महिला राज्यपाल होंगी जिनकी पद पर रहती हुए मृत्यु हुई थी। ऐसा ही था क्या? प्रथम महिला राज्यपाल आपसे पूछा जा सकता है कि कौन थी जिनकी पद पर रहते हुए ही मृत्यु हो गई थी, कब हुई थी, किसी को पता है क्या? जवाब दे दीजिए जल्दी से। फर्स्ट महिला राज्यपाल थी जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। इनकी मृत्यु कब हुई थी? 26 अप्रैल 2010 को।
ठीक है, 26 अप्रैल 2010 को। एक और सवाल बनता है कि ऐसी प्रथम महिला राज्यपाल जिन्होंने पद पर रहते हुए ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, वो कौन थे? छब्बीस दस नहीं है, छब्बीस अप्रैल है गौरव भट्ट। छब्बीस अक्टूबर 2010 नहीं, छब्बीस अप्रैल 2010 है। प्रतिभा पाटिल ऐसी महिला राज्यपाल, ठीक है, अगर हम कहें कि राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया तो उसका रीजन क्या था? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, जिनका संबंध शेखावाटी से है, याद होगा आपको, जिन्होंने पद पर रहते हुए इस्तीफा दे दिया था। इन्होंने इस्तीफा कब दिया था? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के द्वारा आठ ग्यारह दो हज़ार चार से। वेरी गुड। और इस्तीफा दिया कब था? आठ ग्यारह दो हज़ार चार से। इस्तीफा कब दिया था? 2007 के अंदर। 2007 में कब? 23 जून 2007 को इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। क्यों? क्योंकि उसी दौरान इन्हें भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति होने का भी गौरव प्राप्त हुआ था। सही बोल रहा हूँ क्या? भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ही थे या कोई और भी बना था इनसे पहले? जवाब दीजिएगा। ठीक है, अभी हाल ही में वर्तमान में हमारी जो महामहिम राष्ट्रपति हैं वो भी द्रौपदी मुर्मू, ठीक है, जो कि महिला राष्ट्रपति हैं। तो बताइए, अच्छा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? चलने दे क्लास को कंटिन्यू, कोई दिक्कत नहीं है, मज़ा आ रहा है, चलने दे अभी या कल करें कंटिन्यू? चलिए चलिए नेक्स्ट, ध्यान दीजिएगा। हाल ही में प्रदेश में सत्ताधारी पार्टी भाजपा के नए प्रदेशाध्यक्ष कौन बने हैं? ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हाल ही में प्रदेश में सत्ताधारी पार्टी के भाजपा के नए प्रदेशाध्यक्ष कौन बने हैं? मदन राठौड़। ध्यान दीजिएगा, ये कौन है मदन राठौड़? राज्यसभा से सांसद है, ठीक है, ये राजस्थान से, कहाँ से ये भी पूछा जा सकता है, ये राज्यसभा से सांसद हैं। इससे पहले कौन थे? सीपी राठौड़, ध्यान से समझ लीजिएगा, सॉरी सीपी शर्मा।
सीपी शर्मा, इनसे पूर्व बीजेपी अध्यक्ष जो थे वो सीपी शर्मा थे, ठीक है। ये कौन है? सीपी शर्मा, जो कि चित्तौड़ से, चित्तौड़ से लोकसभा के सांसद हैं। सही बोल रहा हूँ क्या भाई? विधायक है या चित्तौड़ से सांसद है? सीपी शर्मा ही थे क्या? जवाब दीजिएगा, गलत लिखो तो इसको सही करवाइएगा। सीपी जोशी थे या सीपी शर्मा? सर जोशी और शर्मा एक ही बात होती है क्या? जवाब दीजिए। सीपी जोशी को लेकर के कंफ्यूजन हुआ था ना, क्योंकि पहले विधानसभा के अध्यक्ष भी सीपी जोशी थे। हाँ यही पूछ रहा हूँ, क्योंकि सीपी जोशी को लेकर के कंफ्यूजन होता है, कांग्रेस वाले भी हैं। हाँ वो जोशी शर्मा ही हैं, ठीक है। सीपी जोशी, सीपी जोशी दो हैं, तो विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके सीपी जोशी। इनका संबंध कहाँ से? चित्तौड़ से। जोशी शर्मा ही होते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। हाँ तभी बता रहा हूँ, जोशी शर्मा ही होते हैं, तो कहीं सर ने गलत बता दिया नहीं, ठीक है। इसका संबंध कहाँ है? चित्तौड़ से। तो मदन राठौड़ राज्यसभा के सांसद है, कहाँ से? राजस्थान से। और राज्यसभा की राजस्थान से सीटें कितनी है? दस। लोकसभा की कितनी है? चौबीस। वर्तमान में बीजेपी के पास कित, कितनी सीटें हैं राजस्थान, ये लोकसभा की कितनी सीटें जीती है चौबीस में से बीजेपी ने? जवाब दीजिएगा। चौबीस है या पच्चीस है? जवाब दीजिए। पच्चीस है, श्योर है? वेरी गुड। ये चौबीस क्यों? क्योंकि चौबीस प्लस एक ये पिछली बार था, क्योंकि बीजेपी ने इस पिछली बार पच्चीस सीटों के ऊपर चुनाव लड़े थे, जिनमें से एक किन को दी गई थी? हनुमान बेनीवाल को दी गई थी। लेकिन इस बार टोटल कितनी है? टोटल कितनी है? पच्चीस। पच्चीस में से बीजेपी के पास में कितनी है? बीजेपी की चौदह है। वेरी गुड। बीजेपी ने कितनी जीती है? चौदह जीती है, बाकी ग्यारह अलग अलग लोगों के पास है, ठीक है। एक और सवाल बनता है कि राधा मोहन दास भाजपा के नए प्रदेश प्रभारी बनाए गए। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि वर्तमान, क्योंकि भाई सत्ताधारी पार्टी यही है तो क्वेश्चन बन सकता है। हाल ही में प्रदेश में नेता, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नेता प्रतिपक्ष कौन है वर्तमान में? राजस्थान के नेता प्रतिपक्ष कौन है?
शैडो सीएम कौन है वर्तमान में राजस्थान के, ये बताया हुआ है मेरा। वर्तमान में राजस्थान के शैडो सीएम कौन है? टीकाराम जूली। शैडो सीएम किन्हें कहते हैं ये जानने के लिए आप पिछली की क्लास देखिएगा, उनमें सब चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से बताया। नेता प्रतिपक्ष को ही शैडो सीएम कहा जाता है, तो नेता प्रतिपक्ष कौन है? टीकाराम जूली। तो अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कि नेता प्रतिपक्ष यानी उपनेता, सॉरी उपनेता प्रतिपक्ष कौन है? तो रामकेश मीणा, ठीक है, रामकेश मीणा है वो उपनेता प्रतिपक्ष है, जो कहाँ से विधायक है? ये गंगापुर से विधायक है। और इनका संबंध किस पार्टी से है? ठीक है, इनका संबंध कांग्रेस से है। ये पहले जो है ये निर्दलीय भी चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन ये अभी कांग्रेस के गंगापुर से विधायक है। ठीक है, क्या पूछेगा अगला, एक चीज भी नहीं छोड़ेंगे हम, सब कुछ क्लियर करके चलेंगे, एक क्वेश्चन भी गलत नहीं होना चाहिए आपका। जो यूट्यूब पे देख रहे हैं इसकी पूर्व क्लासेज, आपको कुछ क्लासेज यूट्यूब पे भी, बाकी इसका कोर्स है अलग से, वो आपको Umesh Sharma Academy App के ऊपर अवेलेबल हो जाएगा। हाल ही में प्रदेश विधानसभा में युवा सांसद संसद का आयोजन हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ये जरूर आपसे देखने को मिल सकता है आगामी एग्जाम्स के अंदर, ध्यान से देख लीजिएगा। ये युवा संसद क्या होती है इसके बारे में बात करूंगा कि युवाओं को मौका दिया जाता है। ठीक है सर, आप संसद क्यों करें, विधानसभा क्यों नहीं कहा गया, इसका जवाब कोई दे सकते हो क्या? क्या हम विधानसभा को भी छोटी संसद कह सकते हैं क्या? ऐसा कुछ है? इसे संसद ही क्यों बोला गया, विधायिका क्यों बोला गया, बोला जा सकता है क्या? क्या विधानसभा को हम छोटी संसद कह सकते हैं? <clears throat> बताइएगा। बहुत अच्छे से आपने पॉलिटी पढ़ी होगी ना, ये आपका होमवर्क है, या अभी बता दोगे हाँ या ना? आज बहुत जगह पर नेटवर्क इश्यू भी है, ठीक है, क्योंकि कई जगह पे इंटरनेट बंद है। देखिएगा, हाल ही में प्रदेश में विधानसभा में युवा संसद का आयोजन कब हुआ? 27 जुलाई 2024 को हुआ, जिसके अंदर कितने विद्यालयों ने भाग लिया? इसके अंदर 41 विद्यालयों ने भाग लिया और टोटल कितने विद्यार्थियों ने भाग लिया था? टोटल 181 विद्यार्थियों ने भाग लिया था इसके अंदर। ध्यान से समझिएगा, इस युवा संसद के अंदर मुख्यमंत्री का रोल किसने प्ले किया? सिद्धार्थ एस के द्वारा मुख्यमंत्री का रोल प्ले किया। और जो है शैडो सीएम यानी कि जो प्रतिछाया सीएम का रोल किसने प्ले किया? नेता प्रतिपक्ष, तो भूमिका सैनी ने ये भूमिका निभाई थी। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है आप लोगों का। अभी नेटवर्क तो चल रहा है सबका?
अलग अलग जगह आज भारत बंद की वजह से इंटरनेट प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसका विषय क्या था? शिक्षा तंत्र एवं अन्य समस्याओं को लेकर के इसका जो है मुख्य विषय रखा गया था। हाल ही में प्रदेश में नए मुख्य न्यायाधीश किन्हें नियुक्त किया गया है? ध्यान से समझ लीजिएगा। हाल ही में, ठीक है, हाल ही में प्रदेश के नए मुख्य न्यायाधीश, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे आगामी एग्जाम में देखने को मिल सकता है। जस्टिस सी चंद्रशेखर, ठीक है, जस्टिस सी चंद्रशेखर, जिनको कब नियुक्त किया गया? 5 जुलाई 2024 को। ध्यान दीजिएगा, ये कौन से नंबर के, ध्यान से देखिएगा, ये कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं? जवाब दीजिएगा, कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं? बताइएगा, कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं ये? चंद्रशेखर, हम्म, ठीक है, ये तैंतालीसवें नंबर के, ठीक है, सी चंद्रशेखर कौन से नंबर के हैं? तैंतालीसवें नंबर के हैं। बयालीसवें नंबर के कौन थे जिन्होंने इनको शपथ दिलाई थी? इनको शपथ कौन दिलाता है? एम एम करके पूरा नाम बताइए, उनका नाम क्या था? एम एम श्रीवास्तव, मानिंद्र मोहन श्रीवास्तव, मानिंद्र मोहन श्रीवास्तव, जो कि बयालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे, याद रहेगा। तो अभी तैंतालीसवें नंबर पर कौन है? जस्टिस सी चंद्रशेखर। कब नियुक्त किया गया? 5 जुलाई 2024 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्रदेश के दूसरे आयुर्वेद योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? अजमेर के अंदर इसकी घोषणा की है बजट 2024-25 के अंदर, अभी जो जुलाई के अंदर अंतरिम बजट पेश हुआ था उसके अंतर्गत इसकी घोषणा की गई है। और प्रथम कहाँ पर है? ये प्रथम जोधपुर के अंदर है, ठीक है। प्रथम आयुर्वेद विश्वविद्यालय कहाँ पर है? आज जो कि जोधपुर के अंदर स्थापित है। और दूसरे की कहाँ घोषणा हुई है? अजमेर के अंतर्गत घोषणा हुई है। तो अगर आप इस क्लास को कहीं पे भी देख रहे हैं तो ये चीज़ें आपके आरएस के कोर्स के अंदर ऑलरेडी एडेड हैं। ये लाइव क्लास डेली आरएस के कोर्स के अंदर चलती है और इस कोर्स से भी आप जुड़ना चाहते हो तो इसका लिंक ने आपको नीचे दिया हुआ है। इसी के साथ में सीईटी और जो भी कोर्सेज़ के साथ अगर आप जुड़ना चाहते हैं यूट्यूब के ऊपर आप दे रखे हैं तो आपके सभी कोर्सेज़ के अंदर ये लाइव सेशन आपको जुड़ा रहता है। तो आप चाहें तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बाकी आपको ये क्लास कैसी लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बाकी जो पेड यूजर्स भी ऐप पे है अगर आप इस क्लास को देख रहे हैं तो बताइए कैसी रही गाइज आज की क्लास, अच्छा लगा, कुछ एक्स्ट्रा सीखने को मिला तो जल्दी से बता दीजिए।
यूट्यूब वाले सेशन को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। हाँ, बाकी नवाब जो भी अभी लाइव जुड़े हुए हैं, अच्छा लगा। दिव्या अभी आप नए जुड़े हैं, जिस चीज़ को लेकर के आप जुड़े हैं, जो भी नए बच्चे जुड़े हैं, कैसा लग रहा है? कुछ एक्स्ट्रा सीखने को मिला? एक होता है कि हम क्वेश्चन के सिर्फ टिक लगा दिए, लेकिन हम चाहे कम पढ़े लेकिन जितना पढ़े ना वो एक बेहतर तरीके से पढ़े, मेरी यही कोशिश रहती है। स्टार्टिंग में ऐसा लग रहा था ना उमेश सर के तो सिर्फ पीडीएफ कोर्स देते हैं, लेकिन आप जितना दो चाहे कम दे दो, लेकिन आप एक बेहतरीन चीज़ें लेकर के चलो कि जो उम्मीद करके जुड़े हैं ना वो चीज़ें आपको अच्छी मिले। तो अपने दोस्तों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये क्लास आपको यूट्यूब पे भी देखने को मिलेगी, जिससे आप ये कह सकते हो कि आप जहाँ से जुड़े हो वहाँ से पीडीएफ कोर्स ही नहीं, जितना मिलता है वो बेहतरीन ही मिलता है। Thank you Chanchal, Divya, Gaurav, Sarita, Munesh, Ishu. चलिए अभी ध्यान रखिए अपना, कल फिर मिलते हैं सेम टाइम के ऊपर। अभी के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, एक प्यारी सी स्माइल अपने फेस पे ज़रूर रखिएगा और मुस्कुराते रहिएगा, आप उमेश सर के साथ हैं। अभी के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।